Hi folks, welcome back to Gummy Kirti channel. I hope कि आपकी हेल्थ काफ़ी अच्छी है और आज जो मैं आपको जॉब अपॉर्चुनिटी बताने वाली हूँ वो एक बहुत बड़ी कंपनी की तरफ से है जिसका नाम आपने सुना ही होगा, ठीक है। अब ये जो काम है ये कोई भी कर सकता है, ठीक है। काफ़ी सिंपल एंड कॉमन प्रोफाइल है और ये कम्प्लीटली Work from Home है। घर बैठे बैठे यहाँ पे आपको अप्लाई करना है, रजिस्टर करना है, फिर ऑनलाइन ही आपका सारा प्रोसेस होगा, रिक्रूटमेंट प्रोसेस होगा, इंटरव्यू, टेस्ट, और फिर उसके बाद आपका जो काम है वो Work from Home ही होगा एंड घर बैठे ही आप ये काम स्टार्ट करोगे। यहाँ पे एक्सपीरियंस की बात करूँ तो एक्सपीरियंस की खास ज़रूरत नहीं है। अगर आप फ्रेशर हैं, आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, तब भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो दो साल का मैक्सिमम एक्सपीरियंस यहाँ पे एलिजिबल रहेगा, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं अकॉर्डिंगली, ठीक है। जो सैलरी है वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है फ्रेशर्स के लिए एंड एक्सपीरियंस के लिए, ठीक है। बट यहाँ पे जो सैलरी है वो आपको एचआर ही बताएंगे फाइनल राउंड के बाद, जब आपके सारे राउंड हो जाएंगे आपके इंटरव्यू के बेसिस पे एंड आपका एक्सपीरियंस कितना है, किस प्रोफाइल में एक्सपीरियंस है, इन सब चीज़ को जानने के बाद यहाँ पे आपका जो सैलरी है वो डिसाइड किया जाएगा। फिर जो कंपनी है वो है myntra. myntra के लिए यहाँ पे हायरिंग हो रही है, कस्टमर सपोर्ट की प्रोफाइल है। प्रोफाइल के बारे में मैं आगे डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ आपसे। बट अगर आप कस्टमर सपोर्ट की जगह कोई एक ऐसी प्रोफाइल देख रहे हो जहाँ पे आपका करियर बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकता है, जॉब सिक्योरिटी हो और सैलरी काफ़ी अच्छी हो, तो वो एक प्रोफाइल है डेटा साइंस की, जैसे मैंने पिछली वीडियोस में भी बताया है। और मुझे बहुत खुशी हो रही है ये बताने में कि मेरे सजेशन के थ्रू 18 लोगों का करियर चेंज हो गया है। वो पहले एचआर में जॉब कर रहे थे, फाइनेंस में जॉब कर रहा था कोई, कोई कस्टमर सपोर्ट में ही जॉब कर रहा था, बट अब डेटा साइंस में उन लोगों ने अपना करियर स्टार्ट कर लिया है, ठीक है। बट ये कैसे हुआ अब मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ, ठीक है। तो बहुत रिसर्च के बाद मैंने इस प्लेटफॉर्म का पता लगाया है। odin school करके यहाँ पे एक वेबसाइट है और यहाँ पे odin school प्रोवाइड कराता है डेटा साइंस का कोर्स, ठीक है। सिक्स मंथ्स का ये कोर्स होता है और यहाँ पे आपको थियोरेटिकल नॉलेज के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज भी मिलती है। पे अगर आप एनरोल करते हो तो यहाँ पे बस आपको डेटा साइंस के बारे में बताया नहीं जाएगा, बल्कि आपके रिज्यूमे में काम किया जाएगा, आपके मॉक इंटरव्यूज़ होंगे ताकि आपका जो इंटरव्यू फियर है वो हट जाए, ठीक है। आपको इंडस्ट्री एक्सपोजर भी मिलेगा ताकि इंडस्ट्री के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिले, ठीक है। तो आपको ओवरऑल रेडी किया जाता है यहाँ पे। आप सोच रहे हो कि क्या ये मेरे लिए है डेटा साइंस कोर्स, क्या मैं यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ, मेरे लिए कैसा रहेगा। यहाँ पे डेटा साइंस कोर्स का डेमो आपके लिए यहाँ पे odin school लेकर आया है, ठीक है। आप डेमो के लिए यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं। अब डेमो में आपको पहले इंडस्ट्री ओवरव्यू दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इंडस्ट्री के बारे में आपको बताया जाएगा कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या क्या सैलरी पैकेज रहती हैं, पाथवे टू लैंड और डेटा साइंस जॉब, यहाँ पे आप कैसे डेटा साइंस जॉब ले सकते हो, ये आपसे डिस्कस किया जाएगा। फिर आपके दिमाग में कुछ भी क्वेश्चन है उनके आंसर आप से डिस्कस किए जाएंगे, ठीक है, ताकि आप अपना डिसीजन अच्छे से बना सको, ठीक है। और अगर आपने लास्ट तक डेमो यहाँ पे अटेंड किया तो एक्सक्लूसिव रिवॉर्ड्स आपको मिलने वाले हैं। अब वो रिवॉर्ड्स क्या हैं वो तो आपको बाद में ही पता लगने वाले हैं, ठीक है। अब ये डेमो कौन ज्वाइन कर सकता है? For anyone who wants to create a successful career in data science. अगर आप डेटा साइंस में एक अच्छा करियर बनाना चाहते हो, ये डेमो आपके लिए है। अगर आप फ्रेशर हो और आप डेटा साइंस में अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे ये डेमो आप ले सकते हो। एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स हो, आपका कोई एक्सपीरियंस है, आप hr में काम कर रहे थे, आप फाइनेंस फाइनेंस में काम कर रहे थे, या आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड है बी टेक, बी ए, कुछ भी एजुकेशनल बैकग्राउंड है, तो भी आप यहाँ पे ये डेमो ज्वाइन कर सकते हो ताकि आप अपना करियर डिसीजन बना सको, ठीक है। Job seekers with career gap, अगर आपका करियर गैप भी है, आप हाउस वाइफ हो या आप मदर हो, ठीक है, और आप अपने फैमिली की वजह से अपनी जॉब छोड़ दी थी आपने, बट आप अपना करियर रीस्टार्ट करना चाहते हो, तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी लोगों के लिए। अब आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि बहुत सारे लोगों ने ये कोर्स किया है और फिर उसके बाद as a data scientist and और डेटा साइंस की बहुत सारी प्रोफाइल में अब ये काम कर रहे हैं और बहुत अच्छी अच्छी कंपनी ने इन्हें प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी दी है। अगर मैं कंपनीज़ की बात करूं कि कौन-कौन कंपनीज हायर करती हैं तो आप देख सकते हैं मीशो है, श्नाइडर है, केलॉग्स है, और यहाँ पे सारथी है, यहाँ टीसीएस भी है, फ्लिपकार्ट है, गूगल है, टेक महिंद्रा है। ये सारी कंपनी, इन सारी कंपनीज ने टाई अप कर रखा है odin school के साथ और टाइम टू टाइम हायरिंग होती रहती है और जो odin school के स्टूडेंट्स हैं उनकी यहाँ पे प्लेसमेंट लगती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको डेमो के लिए रजिस्टर करना है तो यहाँ पे फर्स्ट नेम भरोगे, last name, email ID, phone number, फिर चूज़ अ डेट, आप अपने अकॉर्डिंग डेट चूज़ कर सकते हो 12, और यहाँ नेक्स्ट डेमो जो होगा वो होगा नाइनटीन्थ अप्रैल को, तो आप उसके लिए भी रजिस्टर कर सकते हैं। डेमो पे क्लिक कर देना और फिर यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा और फिर आपको डेमो के लिए लिंक आ जाएगा। यहाँ पे डेमो देखने के बाद, समझने के बाद डेटा साइंस कैसा कोर्स है, आपके लिए बना है नहीं बना है, आप कर सकते हो नहीं कर सकते हो, उसके बाद आप अपना डिसीजन खुद बना सकते हो, ठीक है। तो ये था बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों के लिए नाम के करियर से रिलेटेड। अब मैं आगे लेके चलती हूँ आपको एंड मैं आपको बताती हूँ तो myntra वाली प्रोफाइल थी वो क्या प्रोफाइल है, आ, क्या काम करना पड़ेगा और कैसे अप्लाई करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या काम करना है। Maintain a positive attitude and calmly respond to customers complain on time, prepare customer reports by collecting data collected during customer interactions, resolve customers concern and answer customers questions to your best ability, refer issue and questions to managers if necessary, Attract potential customers by answering their product and services, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे कस्टमर हैंडल करना है, ठीक है। यहाँ पे कस्टमर कंप्लेंट्स आपके पास आएंगी तो आप देख सकते हैं, आप उनको सॉल्व करना पड़ेगा आपको, और पहले आपको ट्रेनिंग मिलेगी, ठीक है। तो अगर आप फ्रेशर हैं एंड आप सोच रहे हैं मुझे कुछ नहीं आता है, तो ऐसा नहीं सोचना है आपको, तो यहाँ पे आप ट्रेनिंग के बाद अच्छे से काम कर पाएंगे, ठीक है। Ensure customer satisfaction, skills requirement, experience as a customer support specialist, ठीक है, familiarity with our industry is a plus, experience using help desk software and remote support. अगर आपके पास ये एक्सपीरियंस है, ठीक है, आपने सीआरएम सिस्टम पे काम किया है, आपने डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर पे काम किया है, तो ये प्लस पॉइंट है, बट ये मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। अगर आपने इंटरव्यू में दिखा दिया कि आप बहुत अच्छे लर्नर हो, आप क्विक लर्नर हो, तो भी आपको यहाँ पे अप्लाई, यहाँ पे सिलेक्ट हो जाए, यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको अप्लाई करना है, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फिर यहाँ पे ये फॉर्म आपके सामने खुल जाएगा, ये फॉर्म आपके सामने खुल जाएगा, ठीक। स्टार टेक एक कंपनी है जो कि थर्ड पार्टी हायरिंग करती है, तो myntra के लिए कस्टमर सपोर्ट एम्प्लॉयज़ की हायरिंग कर रही है ये, ठीक है। अब यहाँ पे फॉर्म फिल करना है आपको, ये candidate name, phone number fill करोगे, email ID, highest qualification fill करोगे, ठीक है, ईयर ऑफ एक्सपीरियंस, सोर्स, ठीक है, क्या सोर्स है, sub source name, permanent address, Aadhaar number, PAN number, ये सारी चीज़ें, विंडोज़, कौन सी विंडोज़ यूज़ करते हो, सिस्टम रैम कितनी है, प्रोसेसर क्या है, वाईफाई कनेक्शन है कि नहीं है, वेब कैम, हेडसेट, येस और नो, ठीक है, और माइक्रोफोन और करंट लोकेशन। अगर आपके पास अभी हेड अगर आपके पास अभी हेडसेट भी नहीं है, आपके पास माइक्रोफोन भी नहीं है, तो कोई बात नहीं है, येस येस कर देना, ठीक है, बाकी विद टाइम आपके पास आ जाएगा, ठीक है। तो करंट लोकेशन फिर सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद ये फॉर्म जो है, जो स्टार टेक के hr की टीम है वो देखेगी, और फिर उसके बाद आपको कॉल बैक आएगा, ठीक है, और फिर उसके बाद आप कैसे इंटरव्यू देते हैं, कैसे टेस्ट देते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे आपकी जो जॉब है आपका सिलेक्शन हो जाएगा, डिपेंडिंग अपॉन आपका interview, depending upon your test, ठीक है। तो जल्दी से जाके अप्लाई करो। जो odin school का डेमो का लिंक है वो भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, myntra का जो ये जॉब प्रोफाइल है ये भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो आपको क्या करना है, बस आपको जाना है एंड अप्लाई करना है और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। मैंने आपको आप मैंने आपके लिए रिसर्च करी और आपको इन्फॉर्मेशन बता दी है। अब आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और सबमिट करना है, ठीक है। So till my next video, bye folks, take care and have a amazing day.